vaarshik rashifal 2023 वृषभ के लिए स्वास्थ्य। वर्ष 2023 की शुरुआत से ही केतु छठे भाव में बने रहेंगे, जिसके कारण आपको स्वास्थ्य की कुछ अजीबोगरीब परेशानियों से जूझना पड़ेगा। मधुमेह के रोगियों को अपनी जीवनशैली में काफी बदलाव करना पड़ेगा। जनवरी-फरवरी के दौरान वायरल बुखार से पीड़ित हो सकते हैं। जून माह में वक्री शनि आपको अनिद्रा और हाइपरटेंशन जैसी समस्याओं में घेर सकता है, जिसके कारण सिरदर्द भी बना रहेगा। नवंबर माह में राहु के मीन राशि में जाने से त्वचा और गैस रोग आपको कुछ परेशान करेंगे। यह वर्ष स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से शुभ प्रतीत नहीं हो रहा है। योग और व्यायाम से आपको काफी लाभ होगा। आर्थिक स्थिति। वर्ष की शुरुआत बहुत अच्छी रहेगी। बृहस्पति आपके आय भाव में रहेंगे। शेयर मार्केट और म्यूचुअल फंड में निवेश से उत्तम लाभ होगा। व्यापार में पार्टनर्स के साथ तालमेल बेहतरीन रहने वाला है। स्वास्थ्य पर आप काफी धन खर्च कर सकते हैं। अप्रैल में बृहस्पति के गोचर परिवर्तन के बाद आपके खर्चे बढ़ेंगे। जीवन साथी के लिए आप महंगे आभूषण खरीदने का विचार बनाएंगे। जून से सितंबर तक आपको कुछ आर्थिक परेशानियां रहेंगी। दवाइयों और लाइफस्टाइल को लेकर धन खर्च होगा। अक्टूबर के बाद पुनः आपकी स्थिति में सुधार होगा। कौटुंबिक एवं सामाजिक पारिवारिक जीवन काफी सुखमय रहेगा। बुजुर्ग जातकों के लिए यह वर्ष शुभ नहीं है। अचानक होने वाली घटनाओं से आपको परेशानी होगी। नकारात्मक विचारों का शिकार हो सकते हैं। वर्ष का पूर्वार्ध पारिवारिक जीवन के लिए शुभ रहेगा। वर्ष के अंतिम कुछ महीनों में विदेश में रह रहे परिजनों से शुभ समाचार मिल सकते हैं। आपकी गलतियों को लेकर समाज में निंदा हो सकती है। ऐसा कोई कार्य न करें जिससे आपकी प्रतिष्ठा की हानि हो। जून से सितंबर के बीच आप परिवार से कुछ नाराज हो सकते हैं। वर्ष के अंतिम महीने पारिवारिक दृष्टि से शुभ रहेंगे। प्रणय जीवन। इस वर्ष आपके दाम्पत्य जीवन में प्रेम भाव की वृद्धि होगी। शुरू के चार महीने बहुत अच्छे रहेंगे। प्रेमी जन के साथ आप बहुत अच्छा समय बिताएंगे, लेकिन आपको उनसे ज्यादा अपेक्षा नहीं करना चाहिए। ऐसा कई बार होगा जहां आपको रिश्तों में समझौता करना पड़ सकता है।
किसी भी तरह के छल, झूठ और कपट से आपको बचना चाहिए। अगस्त सितंबर के बीच विवाह या नई रिलेशनशिप शुरू या तय करने से बचें। इस वर्ष विवाह योग्य लड़कियों के विवाह की चिंता होगी। शिक्षा और करियर। करियर को लेकर परेशानियों का निवारण इस वर्ष होगा। यद्यपि शुरुआत कुछ खास नहीं रहेगी, लेकिन धीरे धीरे आप गति में आ जाएंगे। आपकी रचनात्मक क्षमता का विकास होगा, जिसके कारण आप किसी नए स्टार्टअप की शुरुआत कर सकते हैं, जिसमें आपको बड़ा आर्थिक लाभ हो सकता है। शनि राशि से दशम भाव में गोचर करेंगे, जिसके कारण आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और उसका परिणाम भी देर से मिलेगा। उच्च शिक्षा में कुछ तकनीकी कारणों से बाधा आ सकती है। आप जॉब और कारोबार के उद्देश्य से किसी दूसरे शहर में भी जाकर बस सकते हैं। समाधान। प्रत्येक बृहस्पतिवार गाय को जौ खिलाएं। निम्न मंत्र का प्रतिदिन एक माला जप करें। ओम नमः शिवाय। अगली वीडियो में mithun राशि का वार्षिक फल।